नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे बहुत इंपॉर्टेंट इशू, मैं कह सकता हूं आपको बहुत रोचक लगेगा, इंटरेस्टिंग है ये, कि Chandigarh को लेकर विवाद हो रहा है। भाई काफ़ी टाइम पहले भी विवाद हो रहा था और आपने सुनते भी आए होंगे कि पंजाब और हरियाणा की जो जो कैपिटल है वो क्या है, Chandigarh है। तो इन दोनों के बीच में हमेशा विवाद चलता ही रहता है कि Chandigarh लेगा कौन। और स्टोरी आज आपको पता चलेगी कि आखिर Chandigarh की कहानी क्या है। भाई Chandigarh जो है वो स्टार्टिंग में पंजाब की राजधानी बनाई गई थी, लेकिन बाद में पंजाब और हरियाणा जो है वो दोनों अपनी कॉमन राजधानी Chandigarh को मान रहे हैं। भाई क्या कारण है कि दोनों की राजधानी जो वो Chandigarh बन के रह गई है? इन तमाम बातों को इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे। क्लियर? पीडीएफ के लिए आपको बता दूं कि पीडीएफ कहाँ मिलेगी, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपको लिखने का नहीं है, खाली आराम से सुनने का और आनंद लेने का है। समझिए, हाल ही में पंजाब के जो मुख्यमंत्री हैं, आपको पता है कि आम आम आदमी पार्टी जो है वहां पर पूर्ण बहुमत से आ गई है। तो वहां के जो मुख्यमंत्री हैं भगवंत मान जी के द्वारा पंजाब विधानसभा में एक प्रस्ताव पेश किया जाता है और उसमें कहा गया कि देखिए Chandigarh को तुरंत यानी इमीडिएट जो है वो ट्रांसफर कर दीजिए पंजाब को, ये मांग की गई है इस प्रस्ताव के अंदर या इस रिजोल्यूशन के अंदर। भाई ऐसा क्या हो गया कि ये प्रस्ताव एकदम से ये लेकर आ गए? तो एक्चुअल में क्या है, एक तो पंजाब और हरियाणा के बीच में काफी टाइम से ये जो विवाद चल रहा है और ये तब और बढ़ गया जब केंद्र ने केंद्र शासित प्रदेश में जो यानी यूनियन टेरिटरी है वहां पर यानी यूनियन टेरिटरी के अंदर कर्मचारियों के लिए पंजाब सर्विस रूल्स की जगह पंजाब सर्विस रूल्स की जगह सेंट्रल सर्विस रूल्स को लागू कर दिया। भाई ये क्या हुआ सर, इसका क्या मतलब हुआ? देखिए पंजाब सर्विस रूल्स के अकॉर्डिंग ये था कि जो Chandigarh के अंदर जो प्रशासनिक अधिकारी हुआ करते थे, जो कर्मचारी हुआ करते थे, वो कहाँ से आएंगे? वो पंजाब से आएंगे। लेकिन अब कहाँ से आएंगे? अब सेंटर ने कर दिया, तो सोचो सेंटर से कहाँ से आएंगे? भैया पूरे भारत से आएंगे। इससे पंजाब को लगा कि यार हमारे हाथ से तो Chandigarh निकल रहा है, भाई हमें तो हमारी Chandigarh वापस चाहिए ना, हमारी राजधानी है वो, तो इसलिए उन्होंने रिजोल्यूशन पास कर दिया। हाँ खैर इसके फायदे भी हैं सेंट्रल सर्विस रूल्स के, क्योंकि आप सोच कर देखिए सीधा जो है वो कनेक्शन अब सेंटर से हो जाएगा। यहाँ पर एम्प्लॉय जो है उनको सैलरी सेंटर से मिलेगी, तो यहाँ पर सेंटर से मिलेगी तो सैलरी ज़्यादा मिलेगी, इनको बेनिफिट ज़्यादा मिलेंगे, एडमिनिस्ट्रेशन बहुत अच्छे से हो पाएगा Chandigarh का। साथ ही साथ जो मैटरनिटी लीव जो थी वो एक साल की हुआ करती थी इस पंजाब सर्विस रूल्स में, अब यहाँ पर सेंट्रल सर्विस रूल्स में वो मैटरनिटी लीव जो है वो दो साल की हुई। तो डेफिनेटली इसके अंदर फायदे हैं और ये काफ़ी टाइम से मांग चलती भी आ रही थी। खैर पंजाब की बात कर लेते हैं कि पंजाब को यहाँ पर तकलीफ हो रही है, दिक्कत हो रही है, वो क्यों हो रही है। देखिए पंजाब पुनर्गठन अधिनियम 1966, इसमें क्या था, पंजाब का पुनर्गठन किया गया था। यहाँ पर पंजाब को, पंजाब राज्य को हरियाणा और केंद्र शासित प्रदेश जो Chandigarh है उसके अंदर डिवाइड कर दिया गया था। साथ ही साथ पंजाब के कुछ हिस्सों को जब 1966 की बात कर रहा हूँ, जब वहां पर केंद्र शासित यानी यूनियन टेरिटरी हुआ करता था हिमाचल प्रदेश, उसमें मिला दिया गया था। तो यहाँ पर अगर आप मैप, मैप देखें 1951, 1954, 1956 और 1966, तो 1966 में ये ब्लू कलर का है तो आप देखेंगे पंजाब है। तो पंजाब का यहाँ पर पहले पंजाब ही हुआ करता था, लेकिन ये वाला जो एरिया है वो किसमें, ये तब यूनियन टेरिटरी हुआ करता था हिमाचल प्रदेश, तो यहाँ पर यूनियन टेरिटरी को दे दिया गया यानी हिमाचल प्रदेश को दे दिया गया पहाड़ी इलाका। और जो नीचे हिंदी भाषी जो इलाका है वो किसको दे दिया गया था, वो हरियाणा को दे दिया गया था। क्लियर हुआ। अब यहाँ पर ये भाषा के आधार पर ही एक तरीके से पुनर्गठन हो रहा था, क्योंकि 1953 में आपको पता है 1953 में क्या हुआ था, आंध्र प्रदेश का गठन हुआ था कि भाषा के आधार पर पुनर्गठन किया जाना चाहिए नहीं किया जाना चाहिए। तो इसके लिए काफ़ी टाइम से विवाद भी चला था, बहुत लंबी हड़ताल भी चली थी। तो इस कारण यहाँ पर भाषा के आधार पर भी विवाद हो, मतलब कि कहें कि विभाजन हुआ था। क्लियर। अब चंडीगढ़ की राजधानी बनने की कहानी है, हम उसको जान लेते हैं। देखिए, पार्टीशन हुआ भारत का 1947 में। जब पार्टीशन हुआ तो उस वक्त पार्टीशन से पहले जो पंजाब की जो राजधानी थी वो लाहौर हुआ करती थी, और वहां पर जब लाहौर पंजाब पाकिस्तान में चला गया तो पाकिस्तान जो पंजाब है उसकी राजधानी शिमला एज ए टेम्पररी तौर पर बना दी जाती है। भाई वहां पर जो प्राइम मिनिस्टर थे जवाहरलाल नेहरू, उन्होंने कहा कि देखिए हमें एक डेवलप्ड कैपिटल चाहिए कि जो लाहौर को रिप्लेस कर सके, ये बात बोली गई थी। तो पंजाब सरकार ने उस वक्त कंसल्टेशन किया सेंटर के साथ और एक जगह चुनी खरार। ये जगह चुनी गई, इसमें 22 गांव थे और इन 22 गांवों को वहां से खाली करवाया गया और यहाँ पर चंडीगढ़ की स्थापना करवाई गई। कैपिटल जो है वो यहाँ पर मूव कर दी गई थी शिमला से चंडीगढ़ को 21 सितंबर 1953 को। और राजेंद्र प्रसाद राजेंद्र प्रसाद जो हमारे उस वक्त प्रेसिडेंट हुआ करते थे, उनके द्वारा जो है अक्टूबर 7 1953 को इसका इनॉग्रेशन करवाया गया। क्लियर यहाँ पर। अब उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को हिस्ट्री समझ में आ रही होगी कि चंडीगढ़ की उत्पत्ति कैसे हुई। अब यहाँ पर आते हैं, पंजाब के पुनर्गठन के दौरान केंद्र सरकार ने घोषणा की थी कि देखिए हरियाणा राज्य को अपनी राजधानी भी मिलेगी। और 1970 के अंदर इंदिरा गांधी जी के द्वारा क्या था, चंडीगढ़ को पूर्ण रूप से मतलब किसको सौंप देनी चाहिए, पंजाब को सौंप देनी चाहिए, ये बात उन्होंने बोल दी थी, ये कह दिया था। और कहा था कि देखिए चंडीगढ़ जो है, हरियाणा जो है वो 5 साल तक चंडीगढ़ के चंडीगढ़ में कार्यालय और आवासीय आवासों का उपयोग कर सकता है। कब तक? जब तक कि देखिए अपनी राजधानी नहीं बना लेता। कब तक टाइम दिया गया? 5 साल तक दिया गया। लेकिन हरियाणा ने कभी अपनी चंडीगढ़ अपनी राजधानी बनाई ही नहीं, इसलिए ये यूनियन टेरिटरी बना रह गया चंडीगढ़, और यहाँ पर दोनों की राजधानी एज ए कॉमन रूप में चंडीगढ़ बन के आ गया। रेशियो के अंदर डिवाइड है ऑब्वियसली पावर पंजाब चंडीगढ़ में आप देखें तो पंजाब के पास 60 रेशियो आता है, बाकी बचा 40 रेशियो हमारे सामने इधर विभाजित हो जाते हैं। क्लियर।
आगे आते हैं। देखिए यहाँ पर जैसे मैंने बताया कि 1966 के अंदर जो है वो हरियाणा अलग हो जाता है। हरियाणा अलग होने के बाद जो पहाड़ी इलाका है वो हिमाचल प्रदेश को दे दिया जाता है। यहाँ पर चंडीगढ़ जो है वो राजधानी दोनों के कॉमन रूप में बन के रह जाती है। बस यहाँ पर क्या होता है कि जो डिस्ट्रीब्यूशन कर दिया जाता है स्टेट का, जो यूनियन टेरिटरी है उसका सिक्सटी रेशियो फोर्टी में। क्लियर। अब सेपरेशन की बात करें कि भाई during the reorganisation of Punjab, जब प्राइम मिनिस्टर जो इंदिरा गांधी जी थी उन्होंने अनाउंस कर दिया कि हरियाणा जो है वो अपनी खुद की कैपिटल बनाए। जैसे अभी मैंने आपने थोड़ी देर पहले सुना भी, 29 जनवरी 1970 को सेंटर अनाउंस करता है कि कैपिटल जो है, capital project area of Chandigarh किसको दे देनी चाहिए, पूर्ण रूप से पंजाब को दे देनी चाहिए, ये बात बोल दी गई थी। अब Indira Gandhi government took this decision after Fateh Singh, leader of Punjab Suba movement. भाई ये इन्होंने डिसीजन क्यों लिया था? एक्चुअल में ये डिसीजन इसलिए लिया गया था, जो फतेह सिंह है पंजाब सूबा मूवमेंट के जो लीडर थे, उन्होंने सेंटर को धमकी दे डाली थी कि वो खुद को मार लेंगे, भाई खुद का बलिदान दे देंगे वो अगर चंडीगढ़ को ट्रांसफर नहीं किया गया पंजाब को। अब सेंटर डर क्यों गई? आपको पता है 1953 में जब आंध्र प्रदेश बना था तेलुगु भाषाई लोगों के लिए, उस वक्त पोट्टी श्रीरामुलु जी जो वहां पर लीड कर रहे थे उस मूवमेंट को, तिरपन दिन की उन्होंने आमरण अनशन किया था, भूख हड़ताल पर गए थे, जिसके कारण तिरपन दिन बाद उनकी मृत्यु हो जाती है। वहां पर मृत्यु के बाद बहुत ज़्यादा विवाद क्रिएट हो जाता है, बहुत एक टेंस माहौल बन जाता है। तब वहां पर जवाहरलाल नेहरू के द्वारा कहा जाता है कि हाँ भाई हम यहाँ पर एक सेपरेट मतलब कि एक स्टेट बना देंगे भाषा के आधार पर। तो पहला भाषा के आधार पर स्टेट बन गया था आंध्र प्रदेश। तो इनको भी यही डर था कि अगर ये आत्महत्या कर लेंगे तो बहुत ज़्यादा माहौल जो है वो ख़राब हो जाएगा, तो इन्होंने मान ली थी कि भाई हाँ ठीक है भाई हम आपको चंडीगढ़ सौंप देंगे। और कहीं ना कहीं एक ये भी आइडिया था सेंटर के अंदर कि क्यों ना चंडीगढ़ को दो हिस्सों में डिवाइड कर दी जाए। भाई चंडीगढ़ को दो हिस्सों में डिवाइड करके कुछ हिस्सा पंजाब को दे दें, कुछ हिस्सा हरियाणा को दे दें। लेकिन तब ये जो आइडिया था वो खिलाफ था। अभी बात करेंगे क्यों खराब था। आ, हरियाणा को कहा गया कि देखिए आप जो है अपनी खुद की राजधानी बना लीजिए, आपको 10 करोड़ रुपया हम ग्रांट करते हैं देते हैं, और साथ ही साथ आपको इतना लोन भी दे देंगे कि आप अपनी कैपिटल बना सको। क्या हरियाणा कभी अपनी कैपिटल बनाई नहीं। अब इसको समझो कि इसको जो डिवाइड करने की बात है चंडीगढ़ को, वो क्यों नहीं हो पा रही, ये डिसीजन क्यों अगेंस्ट है। रीजन ये था क्योंकि आप चंडीगढ़ का अगर आर्किटेक्चर देखते हैं, उसकी ब्यूटी देखते हैं, उसका लेआउट देखते हैं, तो वो इंटरनेशनली तौर पर उसको लोगों को लुभाता है, इतना बढ़िया है। अगर आपने उसको डिवाइड कर दिया तो उसकी जो ब्यूटी है वो खत्म हो जाएगी। तो यहाँ पर ये जो आइडिया था डिवाइड करने का, इसलिए पीछे हट जाते हैं। अब एक रिपोर्ट भी आई थी द इंडियन एक्सप्रेस रिपोर्ट के अंदर, जिस जनवरी थर्टी नाइनटीन सेवेंटी के अंदर, जिसमें कहा गया था कि how long the city will be a union territory will depend on how soon Haryana will be able to build, build a capital of its own. ये आपके सामने यहाँ पर न्यूज़पेपर की कटिंग भी है। क्लियर हुआ? आपके लिए बहुत सारी मेहनत की गई है, ठीक है। ये तमाम चीज़ें आपको पीडीएफ के तौर पे मिल जाएंगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फिर से बता देता हूँ कि एक टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये बात होगी हमारे सामने 1970 के अंदर, तो वहाँ पर सही चीज़ें सही हो नहीं पाई। फिर क्या होता है कि उन-, अगस्त 1982 आ जाता है। अगस्त 1982 में जो Akali Dal है उन्होंने कहा कि भैया ये जो पंजाब पुनर्गठन अधिनियम है 1966, उसमें, उससे हम खुश नहीं है, पंजाब का विभाजन सही ढंग से हुआ नहीं है, पुनर्गठन सही ढंग से हुआ नहीं है। तो ये बोले यहाँ पर उन, इन्होंने कहा कि हम ना एक आनंदपुर साहिब प्रस्ताव के लक्ष्यों, आनंदपुर साहिब उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ तिहत्तर में एक आनंदपुर साहिब प्रस्ताव लाया गया था। तो यहाँ पर, अ, Akali Dal के द्वारा कहा गया कि हम ना इसका पालन करना चाहते हैं। और इन, इन्हों, इनका मकसद ये था कि देखिए कि रक्षा, विदेश, संचार और मुद्रा जो है वो ज-, जो है वो सेंटर रखे, बाकी के जो चीज़ें हैं, जो पावर्स हैं, उनके अंदर जो है वो सेंटर का इंटरफेयर नहीं होना चाहिए, ये बोली गई। और साथ ही साथ इन्होंने कहा कि हम जो है वो Chandigarh को पंजाब के अंदर ट्रांसफर करना चाहते हैं। तो ये बात बोली गई थी 1982 के अंदर Akali Dal के द्वारा, ठीक है। अभी इसको समझो कि 1982 में जो Akali Dal से थे उन्होंने बहुत ज़्यादा इससे निराशा जताई थी जो पंजाब, अ, रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट था। तो उन्होंने एक लॉन्च कर दिया था धर्म युद्ध मोर्चा, जिसको लीड कर रहे थे Jarnail Singh Bhindrawale. ये तो आपको बहुत ज़्यादा अच्छे से याद होगा भिंडरवाला। तो ये जो है वो इसको लीड कर रहे थे। अब यहाँ पर जो थे इन्होंने कहा कि हम जो है वो Anandpur Sahib Resolution 1973 इसके गोल्स को जो है पूरा करना चाहते हैं। इसका मतलब क्या था कि जो पंजाब, जो हरियाणा और पंज-, जो हिमाचल प्रदेश है वहाँ पर जो पंजाबी भाषी जो क्षेत्र है उनको हम वापस पंजाब में मिलाएंगे। साथ ही साथ जो आपने यूनियन टेरिटरी का जो दर्जा दे दिया है चंडीगढ़ को, वो भी हम वापस चंडीगढ़ को वापस लेकर रहेंगे। ये बात हुई। तो क्या होता है, ये 1982 की बात है। 1985 में आते थे जब वहां पर प्रधानमंत्री राजीव गांधी हुआ करते थे, तो उन्होंने Akali Dal के जो नेता हैं हरचंद सिंह लोंगोवाल के बीच एक समझौता हो जाता है जिसे कहा गया राजीव लोंगोवाला समझौता। इस पर हस्ताक्षर हो जाते हैं और इस पर हस्ताक्षर होने में सारी बातें मान ली गई थी और कहा गया था कि भाई चंडीगढ़ को यहाँ पर ट्रांसफर कर दिया जाएगा पंजाब को। 26 जनवरी 1986 को वास्तविक हस्तांतरण की तारीख तय की गई। समझौते पर साइन भी हो गए। समझौते के साइन, समझौते पर साइन होने के बाद लगभग एक महीने के बाद, बाद भी मतलब कम समय में जो लोंगेवाला है उसकी हत्या कर दी जाती है आतंकवादियों के द्वारा। क्लियर यहाँ पर। अब यहाँ पर what was the, what has been the mo-, mood in the Punjab Assembly over the years? भाई पंजाब का क्या रिएक्शन रहा है इतने टाइम से, आपने नहीं देखा 1966 से अब देखें 2022 आ गया, तो यहाँ पर इतने टाइम से दो राज्यों की एक राजधानी बन के रह गई है Chandigarh. तो यहाँ पर क्या मतलब इनका रिएक्शन रहा है पंजाब वालों को? देखिए पंजाब ने टाइम टाइम पर resolution निकाले हैं, ये सातवां resolution निकाला गया। पहला resolution जो था वो 18 मई 1967 को आचार्य पृथ्वीराज आजाद के द्वारा निकाला गया था और दूसरा resolution है वो चौधरी बलबीर सिंह के द्वारा निकाला गया था 19 जनवरी 1970 को। कब? ये गुरनाम सिंह, गुरनाम सिंह की जब सरकार थी उस, उस कार्यकाल के दौरान, ठीक है। अब सुखदेव सिंह ढिल्लों के द्वारा थर्ड resolution निकाला गया था 7 सितंबर 1978 को, जब प्रकाश सिंह बादल जी जो थे वो चीफ मिनिस्टर हुआ करते थे। और बलदेव सिंह मान के द्वारा यहाँ पर एक और resolution लाया जाता है 31 अक्टूबर 1985 को, जब वहाँ पर सुरजीत सिंह बरनाला जो है वो गवर्नमेंट सरकार, उनकी आ, सरकार हुआ करती थी। फिर एक resolution लाया जाता है बरनाला गवर्नमेंट में ही लाया जाता है ओम प्रकाश गुप्ता के द्वारा 6 मार्च 1986 को, ठीक है। दिसंबर 23 2014 को गुरदेव सिंह जौंधन के द्वारा एक और resolution लाया जाता है बादल गवर्नमेंट के दौरान ही, ठीक है। अब ये सातवां resolution लेके आए हैं भगवंत मान, आम आदमी पार्टी की सरकार है, क्लियर यहाँ पे। अब आम आदमी पार्टी का क्या कहना है? देखिए आम आदमी पार्टी का कहना है, जो आम आदमी पार्टी के जो अमन अरोड़ा हैं, उन्होंने कहा कि जब भी कोई स्टेट है उस स्टेट से एक स्टेट अलग करके बनाया जाता है तो जो राजधानी होती है तो वो उस मेन स्टेट की रहती है, यानी जो पेरेंट स्टेट है, भाई पेरेंट स्टेट यहाँ पर पंजाब हुआ क्योंकि पंजाब से ही जो है वो हरियाणा निकला है, तो पंजाब ही जो है वो पेरेंट स्टेट होगा, तो इसलिए पंजाब को ही मतलब कि जो Chandigarh है वो पंजाब की राजधानी रहना चाहिए। क्योंकि जितनी बार भी हमने देखा है, जैसे महाराष्ट्र रियो वॉज ऑर्गेनाइज्ड, तो गुजरात जो था वो वहाँ पर 1 जनवरी 1960 को यहाँ पर गुजरात बना था, तो महाराष्ट्र की जो राजधानी थी मुंबई वो वही रही थी। या बात करूँ उत्तराखंड की, जो उत्तर प्रदेश से हटा मतलब नि, निकाला गया था, निकाला क्या मतलब कि बनाया गया था, उत्तर प्रदेश से काट कर निकाला बनाया गया था 9 नवंबर 2000 को, तो लखनऊ जो है वो उत्तर प्रदेश की राजधानी रही थी। या छत्तीसगढ़ की बात करूं जो मध्य प्रदेश से निकाला काट कर बनाया गया था, तो वहां पर जो भोपाल है वो मध्य प्रदेश की राजधानी रही थी। या झारखंड की बात करूं जो बिहार से अलग करके बनाया गया था, तो वहां पर बिहार की राजधानी पटना जो है वो बिहार की राजधानी रही थी। तो आप इतने सारे एग्जाम्पल देखते हो तो इसमें देखा कि आपने जो राजधानी है वो पेरेंट स्टेट की ही रहती है, क्लियर यहाँ पर। अब यहाँ पर बात करें कि हरियाणा सरकार का क्या कहना है। देखिए हरियाणा सरकार के जो चीफ मिनिस्टर हैं मनोहर लाल खट्टर के द्वारा तो कहना है कि देखिए हम एक स्पेशल बॉडी का गठन करेंगे, 2018 में ये उन्होंने बोली थी, लेकिन उस वक्त जो चीफ मिनिस्टर थे पंजाब के अमरिंदर सिंह, कैप्टन अमरिंदर सिंह जी के द्वारा ये resolution कहा कि भैया ये जो कमेटी है कि भैया हम इसको मानते नहीं हैं, इनके ऊपर उन्होंने बिग क्रॉस लगा दिया कि भैया किस बात का resolution, इसमें तो आप मांगोगे भैया हमें तो हमारी Chandigarh जो है वो पूरी चाहिए। तो हरियाणा ने भाई काफ़ी टाइम से हरियाणा भी डिमांड कर रहा है कि उनको एक सेपरेट हाई कोर्ट चाहिए, क्योंकि पंजाब और हरियाणा का सेम हाई कोर्ट है, ठीक है। और इन्होंने एक resolution भी पास किया था कि Assembly जो है वो डिमांड कर रही है 20 रूम विधानसभा के अंदर जो पंजाब के अधिकार में आते हैं, क्लियर। और फ्राइडे जो खट्टर फ्राइडे को क्या था, जो मनोहर लाल खट्टर उनके द्वारा गुड़गांव में ये बात बोली गई थी कि भैया ये जो resolution है वो वन साइडेड है, इसमें कोई दम वम नहीं है, ऑलरेडी बहुत सारे resolution लेते भी आए हैं और और भी लेते आएंगे। Chandigarh जो है वो दोनों की राजधानी है और रहेगी भी, ये बात जो है मनोहर लाल खट्टर ने बोली भी है। साथ ही साथ आपको बता दें कि जो Chandigarh है उसके ऊपर सेवन परसेंट सेवन परसेंट से भी थोड़ा बहुत कुछ पॉइंट से भी ज़्यादा वहाँ पर हम बात करें सेवन परसेंट तक लगभग मान लो हिमाचल प्रदेश का भी हक है, ठीक है। तो आपको बहुत सारी चीज़ें आज आपको पता भी चली होंगी कि Chandigarh के ऊपर किस किस का हक है। अब केंद्र शासित प्रदेश के बारे में बात कर लेते हैं कि यूनियन टेरिटरी क्या होती है। देखिए केंद्र शासित प्रदेश के ऊपर यानी यूनियन टेरिटरी के ऊपर जो प्रशासन जो है वो डायरेक्ट रूप से केंद्र सरकार के द्वारा किया जाता है और इसके बारे में लिखा गया है, मतलब संविधान के एट्थ शेड्यूल के अंदर केंद्र शासित प्रदेशों के ऊपर प्रशासन से संबंधित है, ठीक है। भारत के जो राष्ट्रपति हैं, जो प्रत्येक जो केंद्र शासित प्रदेश है यानी जो यूनियन टेरिटरी है, वहां पर एक या तो प्रशासक यानी एडमिनिस्ट्रेटर वो नियुक्त करेंगे या एक उपराज्यपाल यानी लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है वो वहां पर नियुक्त करेंगे। इसका सीधा सा मतलब ये हुआ कि केंद्र शासित प्रदेश पर केंद्र सरकार की ही इच्छा का पालन किया जाता है। केंद्र शासित प्रदेशों की अवधारणा संविधान के मूल संस्करण में नहीं थी, बल्कि यह संविधान संशोधन सातवां संविधान संशोधन के द्वारा उन्नीस सौ छप्पन में जोड़ी गई थी। अब आगे चलते हैं। केंद्र शासित प्रदेशों का शासन अलग अलग तरीके से भी किया जाता है, डिपेंड करता है कि वहाँ पर विधानसभा है या नहीं। कि मतलब कि देखिए कुछ एक ऐसे यहाँ पर हमारे सामने केंद्र शासित प्रदेश है जहाँ पर विधानसभाएं भी हैं, जैसे होगी हमारे सामने पुदुचेरी, जम्मू कश्मीर और दिल्ली, यहाँ पर विधानसभाएं हैं, तो यहाँ पर एक उपराज्यपाल की नियुक्ति है ही, ठीक है। और साथ ही साथ अगर दिल्ली की बात करें तो इसके ऊपर तो और ज़्यादा यहाँ पर आप देखें कि एक तरीके से राज्यों के बीच में मौजूद है। अब छोटे छोटे केंद्र शासित प्रदेशों में जो बात करें वहाँ पर केंद्र सरकार के द्वारा ही प्रशासन किया जाता है। जैसे कि मैं बात करूँ Chandigarh होगी, दमन दीव होगी, दादर नगर हवेली, यहाँ पर जो है कोई भी निर्वाचित विधानसभा तो है नहीं, इसलिए यहाँ पर केंद्र सरकार के द्वारा ही प्रशासन कराया जाता है। आर्टिकल थ्री जो है वो संविधान का भारत सरकार को नए राज्य, केंद्र शासित प्रदेश यानी यूनियन टेरिटरी बनाने की संवैधानिक शक्ति देता है। देखिए पार्लियामेंट चाहे तो जो स्टेट्स हैं या जो यूनियन टेरिटरीज हैं उनको अलग कर सकती है, दो यूनियन टेरिटरी हैं उनको एक साथ मर्ज कर सकती है, यानी इतनी पावर है पार्लियामेंट के पास कि कल को चाहे तो पार्लियामेंट बोले कि भैया Chandigarh जो है वो हम मिलाना चाहते हैं किसके अंदर, पंजाब हरियाणा के अंदर, तो वो जब चाहे वो हरियाणा मिला सकते हैं, पंजाब में चाहे तो पंजाब में मिला सकते हैं, ये उनके पास पावर है। कौन सा आर्टिकल के तहत? आर्टिकल थ्री के तहत। क्लियर? तो ये तमाम बातें मुझे लगता है कि आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता दूं कि पीडीएफ जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दिया मिलेगा टेलीग्राम का, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो लाइक करिए अगर आप लोगों को पसंद आई है, तो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। इससे बहुत ज़्यादा मैंने कहा मोटिवेशन मिलता है, मतलब आपके लिए बहुत अच्छे अच्छे कंटेंट लाने के लिए, आपको पढ़ाने के लिए, मतलब मुझे मैं मोटिवेट रहता हूँ, सब्सक्रिप्शन <laughs> मुझे मिलता है, मुझे लगता है कि हाँ बच्चों को पसंद आ रहा है। और शेयर कर दीजिए वीडियो को एज वेल एज चैनल को भी। बस आज के लिए इतना था। Thank you for watching this video.